हेलो गाइज जी मैं क्या अपनों पता है कि टेस्ट दा पिपर आ रहे हैं उद्धा जो उद्धे विश इक सब्जेक्ट है इंग्लिश पहला आपनों आंगे दो पैसेज 15 नंबर दे फिर आओगी आपनों वो कैब वोकैबलरी मतलब सिनॉनियम या इंटॉनियम सेम मीनिंग या फिर ऑपोजेक्ट मिर्ग देशना पंसतो दास नंबर दे फिर अपना एक सब्सक्राइब पैड़ागोजी पैड़ागोजी कि यह स्टीचिंग ड्हट पांसतो दास नंबर दे आनी है एक और करवाव ऑनके आपानूं अंकुर से कंगत आपाउरेगी करने हैं सिनॉनिय क्योंकि देखो जो पैसे आपा करने हैं पैसे दीजिली ताइयों होंगे जे ओदे विच आए सारे वर्ड जे आपानों मीनिंग प्रियर होंगे आपा मीनिंग आइन चरांगे क्लियर डेली क्लास लगा के सिनॉनियम दी देखो पहला वर्ड है अबेश अबेशा मतलब घुझे ढेश है दी लिचा, तक दी खहनी है या पेचरान, ऩुझे ओछ बेश ना मतलब कि यूंद है किसे नो शर्मिंदा करना to embarrass शर्मिंदा करना धना अपना वर्ड आएंद है abdicate abdicate मतलब कि यूंद है give up मतलब छाड देना त्याग कर देना जदो आपकिसे इस नो छाड दने आजमा फिर आये अपलूशन ablution दा मतलब हुंद है the act of washing oneself मतलब आप दी शुद्धी करना शुद्धी करन करना then word is abode abode दा मतलब कि यूंद है ओ जगा जिथे कोई रह रहे है जगा फिर average average दा मतलब हुंद है shorten छोटा करना then word is absolute absolute दा मतलब complete पूरा देन अपना word आये है absolve absolve दा मतलब कि यूंद है pardon maaf करना then aboriginal aboriginal की यूंद है जद्धी जगा native मतलब जिथे वन्दा शुरू तो ही रहन्दा आ रहे है फिर आपना word आये है abstract abstract कि यूंद है shorten form of speech जोदो आपका किसे लंबी स्पेस देविचे छोटा या पार्ट काड़ लन्या उन्हों छोटा करके लिख दिया उन्हों की क्या आया है abstract फिर आपना word आया है abstain abstain दा मतलब है refrain from मतलब किसे चीज तो रोकना फिर अपना word है adapt adapt दा मतलब है proficient किसे भी फिल देविच चंगी तरह निपून होना फिर वर्ड है agony अगोनी दा मतलब है बहुत जादा तकलीफ होना बहुत जादा दर्द होना ए extreme pain फिर अपना word आंदा अपैथी अपैथी तो मतलब है किसे चीज इंट्रेस्ट ना होना lack of interest and last word अपना augments आउगमेंट तो मतलब है किसे चीज नो वदाना increase करना okay thank you